हेलो दोस्तों, Carduniya से मैं विनी एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं FORD ASPIRE, जो कि COMPACT SEDAN में आती है। 4 मीटर से कम इसकी लेंथ है। आज हम बात करेंगे इसके TITANIUM VARIANT की। आपको बताएंगे क्या आएंगे इस गाड़ी में Features और डिज़ाइन। ये डीजल एंड पेट्रोल दोनों में आती है, दोनों में ही आपको मैनुअल ट्रांसमिशन में मिल जाएगी। आ, सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी का एक्स शोरूम कॉस्ट बता देता हूं। तो इसको जब आप परचेज़ करेंगे पेट्रोल में तो इसका एक्स शोरूम कॉस्ट है seven lakhs nineteen thousand rupees का और डीजल में है eight lakhs twenty nine thousand rupees. तो चलिए आपको दिखाता हूँ FORD ASPIRE के TITANIUM VARIANT को। ये देखिए, ये है इस गाड़ी का फ्रंट लुक आपके सामने, जिसमें ये देखिए रेडिएटर ग्रिल जो है ये दी हुई है क्रोम सराउंड्स के साथ। यहाँ पे देखिए क्रोम का यूज़ किया गया है। ऊपर की तरफ यहाँ पे फोर्ड की आपको ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। नीचे की तरफ देखेंगे तो ये है इस गाड़ी के फ्रंट के बम्पर्स, जो कि डुअल टोन कलर्स में आते हैं। इस वेरिएंट यानी TITANIUM VARIANT में फॉग लैंप्स कंपनी फिटेड नहीं आते। यहाँ पे देखिए सिर्फ आपको माउंटिंग मिलेगी, यहाँ पे आप अलग से फॉग लैंप्स परचेज करके लगवा सकते हैं। हेडलैम्प्स इसमें आएंगे हाइलोजन रिफ्लेक्टर्स, ये हेडलैम्प्स दिए हुए हैं जिसमें यहाँ पे फ्रंट के टर्न इंडिकेटर्स मिल जाएंगे और इधर की तरफ पोजिशनिंग लाइट दे रखी है। तो ये है FORD ASPIRE का फ्रंट लुक आपके सामने। चलिए फ्रंट के बाद अब हम देखते हैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल को। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा दूर जाके आपको दिखा देता हूँ इस गाड़ी का वन फ्रेम व्यू। तो ये देखिए ये सेडान पे है। बैक पे देखिए यहाँ पे बूट का अलग से कंपार्टमेंट है। सेडान का मतलब हो गया 3 बॉक्स कार यानी 3 कंपार्टमेंट कार, इंजन, पैसेंजर और बूट। और ये 4 मीटर से कम है, इसी वजह से उसको COMPACT SEDAN का नाम दिया गया है। और चलिए सबसे पहले हम साइड प्रोफाइल में आपको दिखा देते हैं इस गाड़ी के व्हील्स। तो ये है TITANIUM VARIANT, जिसमें देखिए multi spoke silver alloy wheels आएंगे और बीच में यहाँ पे ब्लू रंग पे देखिए फोर्ड की ब्रांडिंग है। ऊपर की तरफ देखते हैं टायर सेक्शंस को यहाँ पे लिख रखे हैं one ninety five oblique fifty five R fifteen inch में ये ट्यूबलेस टायर्स के साथ एलॉय व्हील्स मिलेंगे। तो ये हो गया इसके व्हील्स की बात। आउटसाइड मिरर्स देख लीजिए, बॉडी कलर्स में दिए हुए हैं, जिसमें साइड के टर्न इंडिकेटर्स इंसर्ट हैं। आउटसाइड हैंडल्स भी जो हैं वो आपको इसमें बॉडी कलर्स में मिलेंगे। इवन अगर इसका बी पिलर देखिए तो ये ब्लैक टेप आउट है, जिससे ये गाड़ी देखिए स्पोर्टी COMPACT SEDAN का लुक देती है। ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ए एम एफ एम के लिए एंटीना। तो दोस्तों ये है FORD ASPIRE का TITANIUM VARIANT का साइड व्यू। डायमेंशंस आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो आपको इसमें मिलेगा 174 mm का। ये देखिए, चलिए ये हो गया फ्रंट एंड साइड की बात, अब हम बढ़ते हैं इस गाड़ी के रियर यानी बैक प्रोफाइल को एक्सप्लेन करने और दिखाता हूँ TITANIUM VARIANT ASPIRE का। ये देखिए रियर प्रोफाइल आपके सामने है, बीच में देखिए खूबसूरत लग रही है इसकी क्रोम टेल गेट गार्निश, उसी में यहाँ पे फोर्ड की ब्रांडिंग है, एस्पायर का देखिए एम्बलम दिया हुआ है क्रोम पे। राइट साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए TITANIUM जो कि इसका वेरिएंट का नाम है उसका भी एम्बलम मिल जाएगा। उसके नीचे टीडीसीआई, ये डीजल पे है तो उसका डीजल इंजन का यहाँ पे एम्बलम दे रखा है। तो ये रहा। इसके अलावा रियर बम्पर चेक करा देता हूँ। तो ये देखिए ये फुल बॉडी कलर्स में है, जिसमें देखिए यहाँ पे कैमरे का लेंस प्लेस किया गया है, इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा आता है। और चीज़ें देखते हैं तो ऊपर की साइड पे रियर डिफॉगर्स आपको इसके ग्लास में TITANIUM VARIANT में नहीं मिलेगा। यहाँ पे हाई माउंटेड स्टॉप लैंप लगा हुआ है। तो दोस्तों ये हो गया इस गाड़ी के एक्सटीरियर्स की बात। चलिए अब हम आपको FORD ASPIRE TITANIUM VARIANT की कीज़ भी चेक करवा देता हूँ। दोस्तों ये है FORD ASPIRE TITANIUM VARIANT की कीज़ आपके सामने। ये देखिए आ, इस तरह की कीज़ मिलेगी जिसमें आपको अनलॉक, लॉक और ये बूट ओपनर का बटन दिया हुआ है। आ, बूट को ओपन करने के लिए आप बस यहाँ पे दो बार इस बटन को प्रेस करिए, देखिए इसका ट्रंक गेट ओपन हो गया। बाकी यहाँ पे की इंसर्ट भी है जिसके थ्रू आप इसके टेल गेट को ओपन कर सकते हैं। इसमें एक इमरजेंसी की है, उसको निकाल के आप इसके ट्रंक गेट को यहाँ से ओपन कर लीजिए। तो ये रहा FORD ASPIRE का बूट स्पेस, 359 लीटर्स का आपको इसमें मिलेगा बूट। ये देखिए काफ़ी बड़े साइज़ का दिया हुआ है आ, और बूट लैंप भी TITANIUM VARIANT में देखिए आता है। तो ये हो गया इसका बूट स्पेस की बात। चलिए ज़रा स्पेयर व्हील चेक करते हैं। तो ये देखिए बाकी व्हील्स तो इसके थे एलॉयज़ में, लेकिन इसका जो ये स्पेयर व्हील है ये देखिए ये स्टील पे दिया हुआ है, ये एलॉयज़ में नहीं है। और यहाँ पे 80 का ये देखिए स्टिकर लगा हुआ है, 80 किलोमीटर पर आवर। इसका मतलब क्या है बताता हूँ। पहले तो आपको इसके व्हील्स सेक्शन चेक करवा दूँ। तो ये देखिए 175 ऑब्लिक 65 आर 14 इंच। बाकी व्हील्स 15 इंच के हैं, लेकिन इसका स्पेयर व्हील जो है वो आपको 14 इंच का मिलेगा, यानी एक इंच बाकी व्हील से छोटा है इस गाड़ी का स्पेयर व्हील। इसी वजह से देखिए यहाँ पे ये 80 किलोमीटर पर आवर का स्टिकर लगा हुआ है, यानी जब आप इसके स्पेयर व्हील को यूज़ करेंगे उस वक्त मैक्सिमम गाड़ी की स्पीड जो है वो 80 रखी है, उसके ऊपर जाएंगे तो कहीं ना कहीं इस गाड़ी पर बबलिंग आएगी क्योंकि व्हील्स छोटा है। ये इंटरनेशनल नॉर्म्स होते जा रहे हैं, आपको ज़्यादातर गाड़ियों में स्पेयर व्हील देखिए अब बाकी व्हील्स के मुकाबले एक इंच छोटा मिलता है। तो ये हो गया FORD ASPIRE के बूट एंड स्पेयर व्हील की बात। चलिए मैं बंद करता हूँ इसके ट्रंक को और अब आपको दिखाता हूँ Aspire 2020 BS6। ये 2020 BS6 engine के साथ है उसका इंटीरियर्स। तो ये देखिए, ये है Ford Aspire titanium variant का इंटीरियर्स आपके सामने। देखिए डुअल टोन कलर पे है, जिसमें देखिए बेज का यानी बेज कलर का यूज़ ज़्यादा किया है, जिसकी वजह से गाड़ी अंदर से प्रीमियम और स्पेशियस लगती है। ये देखिए, मैं एक एक करके Features को आगे के बाद में एक्सप्लोर करता हूँ। पहले ज़रा मैं आपको इसकी रियर सेटिंग्स और डोर चेक करवा देता हूँ। तो ये है इस गाड़ी का रियर डोर आपके सामने, जिसमें देखिए यहाँ पे देखिए आर्म रेस्ट पे ये ब्लैक पियानो फिनिश यानी ग्लॉसी फिनिश का यूज़ किया गया है इसके इंटीरियर्स को प्रीमियम बनाने के लिए। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पे फैब्रिक इंसर्ट है, ये सॉफ्ट भी दिया हुआ है और ऑल फोटोज पावर विंडोज़ आते हैं, जिसका ये देखिए बटन लगा हुआ है इसमें रियर पावर विंडो का। नीचे की तरफ म्यूजिक सिस्टम के स्पीकर्स लगे हैं और इनसाइड डोर हैंडल भी देखिए इसके ये ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दिए हुए हैं। चलिए अब आपको दिखाता हूँ Aspire Titanium variant का रियर सीट्स। तो ये देखिए इसकी जो रियर सीट्स हैं वो हाइट एडजस्टेबल हेड रेस्ट के साथ में है और सेंटर पे यहाँ पे आर्म रेस्ट नहीं मिलेगा। बाकी ये पीछे का इधर का स्पेस आप चेक कर लीजिए। चलिए अब हम बैठते हैं इस गाड़ी की रियर सेटिंग्स में और चेक करते हैं कितना है इसमें स्पेस। ये मैंने ड्राइविंग सीट को अपनी हाइट फाइव फुट एट इंच के अकॉर्डिंग सेट कर दिया और मेरे बैठने बाद देखिए एस्पायर में आपको इतना लेग रूम मिलेगा। एक चीज़ मैं और इसकी ये सीट पे नोटिस कर रहा हूँ, ये फ्रंट की सीट्स हैं, देखिए इसकी डिज़ाइन में ये अंदर की तरफ एक कर्व दिया हुआ है। इस कर्व की वजह से यहाँ पे देखिए लेग रूम बढ़ जाता है। तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है जो कि आपको एस्पायर में मिलती है। यहाँ पे सीट की डिज़ाइन जो है आगे वाली वो हल्की सी अंदर की तरफ कर दी, जिससे लेग रूम ये देखिए काफ़ी बढ़ जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये पॉकेट भी है और इस साइड पे भी देखिए आपको पैसेंजर साइड वाली फ्रंट की सीट में भी पॉकेट मिल जाएगी। आ, सेंटर पे देखते हैं तो यहाँ पे देखिए ये हम्प थोड़ा सा ऊंचा है और इस साइड पे एक बॉटल होल्डर है, तो आप अगर पैर को ऐसे बैठेंगे तो बढ़िया कंफर्टेबली बैठ पाएंगे। और चीज़ें देखते हैं तो ऊपर की तरफ देखिए इसमें आपको असिस्ट ग्रिप्स मिलेंगे विथ कोट होल्डर। आगे भी देखिए एक असिस्ट ग्रिप है और इस साइड भी with coat holder assist grip दिया हुआ है। तो दोस्तों ये हो गया Ford Aspire titanium variant की रियर सेटिंग्स की बात। चलिए अब हम बढ़ते हैं ड्राइविंग साइड पे और ये है आपके सामने ड्राइवर्स डोर, जिसमें देखिए यहाँ पे स्विचेस लगे हुए हैं। ये तो दिया हुआ है इसमें चाइल्ड विंडो लॉक का स्विच और ऑल फोटोज पावर विंडोज़ के स्विच हैं। मैं एक मिनट इग्निशन को ऑन करता हूँ। इसमें यानी Titanium variant Aspire में जो है ये देखें इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन आता है, बट गाड़ी की कीज़ गाड़ी के अंदर है, तो इस बटन को आप प्रेस करिए, इसका इग्निशन ऑन हो जाएगा। तो इसमें बढ़िया चीज़ें देखिए पुश स्टार्ट बटन दिया हुआ है। अब चलिए मैं ज़रा इसके ड्राइविंग डोर को चेक करा देता हूँ। तो ये देखिए वन टच विंडो डाउन है, एक बार में पूरा नीचे चला गया और ये वन टच अप भी है विद एंटी पिंच। देखिए इसने जैसे ही मेरे हाथ को सेंस किया ये रोल बैक हो गया बिना कोई मुझे चोट पहुंचाए। आउटसाइड मिरर्स जो हैं वो आपको TITANIUM VARIANT में मैनुअली ओपन क्लोज करने होंगे और ये जो बटन दिया है इससे आप इसके मिरर्स को एडजस्ट कर सकते हैं। और नीचे देखते हैं तो देखिए फ्रंट के डोर्स में यहाँ पे भी आपको वाटर होल्डर्स मिल जाते हैं, मैप पॉकेट दी है, म्यूज़िक सिस्टम के स्पीकर्स आगे के दोनों डोर्स पे भी लगे हुए हैं। चलिए अब आपको दिखाता हूँ ASPIRE TITANIUM VARIANT की। ये हैं फ्रंट की सीट्स जो कि ये देखिए फ्रंट में भी हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ ये सीटें दी हुई हैं। इसके अलावा इसकी जो ड्राइविंग सीट है वो भी हाइट एडजस्टेबल है। ये देखिए ये लीवर है, मैनुअल लीवर दे रखा है, इससे आप इसकी ड्राइविंग सीट को ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम इसके सीट्स के मटेरियल की बात करेंगे तो ये फैब्रिक में सीटें बनी हुई हैं, फुल बेज कलर इसमें यूज़ किया गया है। इवन देखिए इधर भी बेज कलर का यूज़ है, जिसकी वजह से ज़्यादा लग्जरियस एंड स्पेसियस इसका इंटीरियर बनता है। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं Ford Aspire 2020 TITANIUM VARIANT का। ये है डैशबोर्ड का लुक। बैठते हैं गाड़ी के अंदर और फिर आपको दिखाता हूँ मैं अच्छे से। पहले तो झलक आपको इस गाड़ी के इंटीरियर्स की। ये देखिए इस साइड पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये फ्यूल कैप को ओपन करने का लीवर है। इस साइड पे हेड लैम्प्स को ऑपरेट करने का ये लीवर दिया हुआ है। ये दे रखा है इसमें ट्रंक गेट को आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं और ये रियर फॉग लैम्प्स को एक्टिवेट करने का बटन दिया हुआ है। और चीज़ें देखते हैं तो देखिए मेरे सामने इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग है। इसके स्टीयरिंग पे भी देखिए ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है, बीच में फोर्ड की ब्रांडिंग है। इस साइड पे देखिए तो यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिल जाएंगे म्यूज़िक सिस्टम एंड फ़ोन को पिक एंड कट करने के लिए। स्टीयरिंग जो है ये देखिए लीवर है यहाँ पे, ये टिल्ट आपको मिलेगा। अब इसके स्टीयरिंग को ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। इस साइड पे ये इंडिकेटर के साथ जो है इसमें ये ट्रिप यानी इसके इंस्ट्रूमेंट पैनल को एडजस्ट करने का बटन है और इस साइड पे वाइपर्स को ऑपरेट करने का ये लीवर दिया हुआ है। आ, ये रहा इस गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपके सामने। इस साइड पे देखिए फ्यूल गॉज मिलेगा, इधर स्पीडो मीटर दे रखा है, ये आरपीएम मीटर दिया हुआ है और ये दे रखा है इसका मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले, जिसकी इंफॉर्मेशन यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। इसमें डिस्टेंस टू एम्प्टी, माइलेज, देखिए कई सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ रही हैं। इसके अलावा ये इंजन टेम्परेचर आउटसाइड जो है ये दिखा रहा है एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, ऊपर की तरफ डोर जब ओपन है तो उसका ये इंडिकेशन आ रहा है। तो ये हो गया इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात। चलिए अब आपको दिखाता हूँ centre console Aspire TITANIUM VARIANT का। ये रहा सेंटर कंसोल आपके सामने, जिसमें देखिए आपको मिलेगा ये सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। इसमें देखिए इन बिल्ट नेविगेशन भी दिया हुआ है, ये देखिए लोड हो रहा है, ये इनबिल्ट नेविगेशन सिस्टम दे रखा है। ये इसके कंट्रोल्स मिल जाएंगे, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है ये म्यूज़िक सिस्टम। यहाँ पे पेन ड्राइव लगाने का और ऑक्सिलरी पोर्ट दिया हुआ है। और डिज़ाइन वाइज देखिए ये फ्लोटिंग टाइप उभरा हुए पैटर्न पे इसमें फिट किया गया है और कंट्रोल्स उसके यहाँ पे स्टीयरिंग्स पे हैं। अब यहाँ से भी म्यूज़िक सिस्टम को ऑपरेट कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ ये माइक दिया हुआ है, जब आप फ़ोन पे बात करेंगे तो आपकी आवाज़ यहाँ से जाएगी और स्पीकर्स के थ्रू कॉलर की आवाज़ आएगी। तो ये हो गया इसके म्यूज़िक सिस्टम की बात। और नीचे देखते हैं तो ये हैजार्ड वार्निंग लाइट स्विच है, प्रेस करते सारे इंडिकेटर्स ब्लिंक करने लगेंगे। एस्पायर में जो है TITANIUM वेरिएंट में ये मैनुअल एसी आता है, उसके कंट्रोल्स हैं। इस साइड पे देखिए 12 वोल्ट का पावर आउट दिया हुआ है, जिसमें आप कोई भी 12 वोल्ट का अटैचमेंट जैसे कि मोबाइल चार्जर को आप लगा सकते हैं। इसके अलावा और चीज़ें देखते हैं तो यहाँ पे देखिए फ्रंट की दोनों सीट्स के बीच में भी कुछ स्टोरेज स्पेसेस मिल जाती हैं। यहाँ पे देखिए कप होल्डर्स दिए हुए हैं। इस साइड पे देखिए तो ये आपको एक manual inside day night rear view mirror मिल जाएगा। और ये रही इस गाड़ी की लाइट, केबिन लाइट या मैप लाइट कर लीजिए, अकेली लाइट है देखिए, और सेंटर पे कोई भी आपको लाइट नहीं मिलेगी। आ, तो और चीज़ें इस साइड पे सनवाइज़र देखिए दिया हुआ है विद फ्लैप वैनिटी मिरर के साथ। इस साइड पे देखते हैं ड्राइविंग साइड पे कुछ भी नहीं है। चलिए अब हम आपको इसका ग्लव बॉक्स चेक करवा देते हैं। तो ये रहा इस गाड़ी का ग्लव बॉक्स स्टोरेज, देख सकते हैं कितना इसमें स्पेस है। इसके अलावा हाँ ये तो हो गई इसकी स्टोरेज इसकी बात मैंने सारी बता दी है। देखिए इधर भी आपको एक स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके सेफ्टी की। तो इसमें जो है सेफ्टी के लिए एक एयर बैग यहाँ पे ड्राइविंग साइड पे मिल जाएगा जो कि स्टीयरिंग पे फिट है। दूसरा एयर बैग जो है ये फ्रंट पैसेंजर के सामने दिया हुआ है। साथ में इसमें A B S, E B D और भी जो सेफ्टी Features हैं वो आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों FORD ASPIRE TITANIUM variant के मैंने आपको फीचर दिखा दिए। चलिए अब ज़रा दिखाता हूँ इसका ट्रांसमिशन। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, चाहे वो डीजल हो या पेट्रोल, दोनों में आती है। और ये देखिए इसका आ, ये लीवर का डिज़ाइन ऐसा है। ये पर्टिकुलर वेरिएंट जिस पे मैं बैठा हूँ ये डीजल है और इस पर रिवर्स गियर लगाने के लिए ये देखिए लीवर को उठाइए और इस तरह से इसका रिवर्स गियर लगा दीजिए। और जैसे रिवर्स गियर लगाएंगे देखिए इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा एक्टिवेट हो गया विद गाइडलाइंस। तो ये आपको पीछे का क्लियर व्यू देंगी जब आप गाड़ी को करेंगे बैक। तो दोस्तों ये थे FORD ASPIRE 2020 TITANIUM variant के सारे Features. चलिए अब हम बोनट को ओपन करके आपको इसका BS6 engine भी चेक करवा देते हैं। यहाँ पे लीवर है, इससे ओपन हो जाएगा इसका बोनट।
ये है FORD ASPIRE का इंजन कंपार्टमेंट और देखिए बोनेट के अंदर पैडिंग लगाई है जिससे एनवीएच लेवल कंट्रोल में रहे। अब आप ये देख रहे हैं इस गाड़ी का डीजल इंजन जो कि 1.5 लीटर BS6 compliant है। इसके डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो 1499 सीसी का इसका इंजन कैपेसिटी है। ये मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 100 पीएस का 3750 आरपीएम पे एंड टॉर्क है 215 एनएम का 1750 से लेके 2500 आरपीएम तक। ये 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में आएगी जिसका माइलेज क्लेम है 24.4 किलोमीटर पर लीटर का। पेट्रोल इंजन की बात करेंगे तो इसका पेट्रोल इंजन जो है वो 1.2 लीटर का है, double one nine four C C की इसकी इंजन कैपेसिटी है। ये भी BS6 compliant है, मैक्सिमम पावर बनाता है 96 पी एस का 6500 आरपीएम पे एंड टॉर्क है double one nine N M का 4250 आरपीएम पे। इस ये भी 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है जिसका माइलेज क्लेम आता है 18.5 किलोमीटर पर लीटर का। चलिए चेक कर लेते हैं FORD ASPIRE के कलर ऑप्शंस को भी। तो इसमें मिल जाएंगे diamond white, ruby red, smoke grey, white gold and moon dust silver colours में। सो दोस्तों FORD ASPIRE 2020 का TITANIUM VARIANT, इस गाड़ी की डिज़ाइनिंग एंड Features के बारे में आपकी क्या राय आप हमारे कमेंट सेक्शन पे जाके बता सकते हैं। ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे Like & Share कर दीजिएगा। मेरे चैनल Car Duniya को Subscribe करके हमें Support करना ना भूलिएगा। मैं आपके सामने ऐसे और भी रिव्यूज़ लाता रहूँगा। तब तक के लिए अपना रखिए ख्याल। Thank you.